उधर चीन ही नहीं, अपने देश में भी कोरोना का खतरा बढ़ता जा रहा है। कोरोना संकट के बीच बिहार से बड़ी खबर आई, जहाँ मरीजों की लगातार बढ़ती तादाद को देखते हुए राज्य सरकार ने कई तरह की पाबंदियाँ लगा दी। वहाँ स्कूल, कॉलेज और सभी शिक्षण संस्थान बंद कर दिए गए। इसके अलावा वहाँ नाइट कर्फ्यू भी शुरू हो चुका है, जबकि कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए अस्पतालों को भी अलर्ट पर रहने के निर्देश दिए गए। साथ ही कोरोना मरीजों के लिए अस्पतालों में बेड भी सुरक्षित करने के लिए कह दिया गया है। चंद्रमोहन हमारे साथ जुड़ रहे हैं। चंद्रमोहन, क्या पता चल रहा है बिहार के बारे में?
जी किशोर, बिहार में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है, जिसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक हुई थी, जिसमें बिहार के सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग और साथ ही सभी शिक्षण संस्थानों को बंद करने का आदेश दिया गया है। और इससे पहले बिहार में नाइट कर्फ्यू लगाया गया था और साथ ही बिहार के सभी मॉल, सिनेमा हॉल, पार्क और जू को बंद करने का आदेश दिया गया था। अगर जरूरत पड़ी और कोरोना संक्रमण इसी तरह से बढ़ता रहा तो आने वाले दिनों में बिहार में और भी पाबंदियाँ लगाई जा सकती हैं।
मतलब साफ है कि सरकार कोई लापरवाही बरतने के मूड में नहीं है, इसलिए कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए बिहार सरकार ने कई पाबंदियाँ लागू कर दी। एक दिन पहले ही राज्य में नाइट कर्फ्यू लागू किया गया और उसके साथ ही बिहार सरकार ने सभी स्कूलों, कॉलेजों और शिक्षण संस्थानों को भी बंद करने का आदेश दे दिया। नए आदेश के तहत 21 जनवरी तक बिहार के सभी स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे। बिहार के अलावा चंडीगढ़ प्रशासन ने भी रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया। साथ ही वहाँ भी सभी स्कूल और कॉलेजों को बंद करके ऑनलाइन क्लास चलाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके अलावा चंडीगढ़ से भी सभी जिम और स्पा बंद करने के आदेश दिए गए और भीड़ भाड़ वाले बाजारों को शाम पाँच बजे तक ही खुलने की इजाजत दी गई। चंडीगढ़ में कोरोना नियमों को तोड़ने वालों के चालान काटने के लिए पूरे शहर में प्रशासन ने कई टीमों को भी तैनात कर दिया।